दोस्तो आप सभी का हमारी चैनल में हार्थिक स्वागत है आज हम साबूत हूंग दाल का पेष्ट बनाकर उसे पनीर माडल गट्टे देकर सबजी बनाएंगे सबसे पहले हमने साबूत हूंग दाल को पीस करके इसमें नमक और लैसुन में चाद्रक का पेष्ट बनाकर डाल लिया था उसे हमने इस्टेंड में डाल कर भाप में पका लिया है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया पका हुआ है ठंडा होने पर हम इसे कित्टे बना लेते हैं अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरब हमने कढ़ाई को गयस पर गरम करने के लिया रख दिया है एक चमस त्यल डाल लेते हैं इन गिट्टों को फ्राई कर लेते हैं एक दम मीडियम आज पर हम इने फ्राई करेंगे, लग वग हम तीन मिनट तक इन गिट्टों को फ्राई करेंगे, बीच में हम इसे ठब कर पकाएंगे और इसे पलट भी देंगे, आप देख सकते हैं गिट्टे फ्राई हो चुके हैं, अब हम एक पलेट में निकाल लेते हैं, अब हम दुबारा गैस पर कढ़ाई चड़ा देते हैं, एक चम्मच तेल डाल देते हैं, एक चम्मच जीरा डाल देते हैं, जीरा चटक रहा है, अद्रक लैसून, मिर्च का हमने पेश्ट बनाया था, अब हम उसको डाल देते हैं, इसको अच्छे से मिक्स करके तेल में पका तो प्याज हमने कटिंग करके रखा ता इसको हम डाल देते हैं इसको हल्का गुलावी होने तक पकने देखते हैं तो दाल चिनी के टुग्रे एक तईस पत्ता हम ने डाल कर पका लिया है अब हम हमें डालते हैं एक सब्सम्ज नसाला एक चम्मच हल्दी पौडर दो चम्मच मिर्च निया बॉटर एक चम्मच चाल मसाला एक चौधाई चम्मच मिर्च इनको अच्छे से मिक्स करके हम इसे थोड़ा सा पानी डाल कर पका लेते हैं डग कर हम इसे इतना पकाएंगे जब तक के कढाई उसे मसाले तेल ना छोड़ दें आप देख सकते हैं आब हम डाल देते नमक अपने स्वाद के हम साथ डाले इसे हम ढखकर दो मिनट पका लेते हैं यह प्यूरी पक चुकी है एक चम्मत सिमिंटर्च पाउडर हम डाल देते हैं इसको भी थोड़ा सा एक लास पानी डाल कर हम अच्छे से ठक कर इसे पांच मिनट तक पकाएंगे आप देख सकते हैं कि इतना बढ़िया पानी हमारा पक चुका है अब हम जो गट्टे फ्राई करके रखे थे इन गट्टों के इसी में डाल देते हैं अब हम इसे ठक कर पांच मिनट इसे मीडिया मास पर पका लेते हैं आप देख सकते हैं सब्ची हमारी बनकर तयार हो गई है अब हम इसे पलेट में टांसफर कर लेते हैं पलेट में निकाल कर हम धनिया कटी हरी धनिया डाल देते हैं दोस्तों हमारे चैनल को अवस्य सब्सक्राइब करें धन्यवाद